तो बच्चों, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले के लेक्चर में बताया था कि दो समान आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित, फोर्स ऑफ रिपल्शन आता है, और आपके दो विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। अब मैं यही बात कह रहा हूं कि अगर दो आवेशित पिंड है, क्या वो समान आवेश से, क्या वो एक दूसरे को आकर्षित कर सकते हैं? आप लोग सोच के बताइए, क्या ऐसा हो सकता है? मेरा जवाब है हाँ, हाँ कर सकते हैं। यानी कि अगर दो समान आवेशित पिंड हैं तो वो एक दूसरे को आकर्षित कर सकते हैं। कैसे, लेक्चर में देखेंगे। चलिए आगे की बात करते हैं। तो बच्चों, हम आज जो पढ़ेंगे कूलाम का नियम पढ़ेंगे। हमने बातचीत करी कि दो आवेशित कण के बीच में बल लगता है। यह बल या तो प्रतिकर्षण का होता है या आकर्षण का होता है। कूलाम वैज्ञानिक थे चार्ल्स कूलाम, इन्होंने इस बल के ऊपर अध्ययन किया और बताया कि यह बल किस प्रकार का है, किस प्रकार से इस बल का मान यानी कि मैग्नीट्यूड चेंज होता है, क्या दिशा होती है इस बल की। तो ये सारी चर्चाएं करते हैं। उससे पहले की बातचीत ये है कि ये जो बल लगता है, कूलाम जी ने जिस इस चीज का अध्ययन किया वह अध्ययन केवल बिंदु आवेश के लिए था। अब ये बिंदु आवेश क्या होते हैं? वो आवेश जिसका आकार या आकृति नगण्य हो, जैसे एक इलेक्ट्रॉन है, इसका साइज बहुत छोटा है, तो ये बिंदु आवेश हो गया। एक प्रोटॉन है, अल्फा पार्टिकल है, ये आपके कैसे होगा, बिंदु आवेश होगा, क्योंकि इनका आकार क्या है, नगण्य है। आगे की बातचीत करते हैं बच्चों। तो देखिए, इनके बीच में लगने वाले बल की बातचीत करते हैं। आपको जैसे कि दिखाई दे रहा होगा कि दो बिंदु आवेश Q1 तथा Q2 है, इनके बीच की दूरी स्मॉल r है, ठीक है, और इनके बीच में बल लग रहा है, क्योंकि ये सजातीय आवेश हैं यानी कि सेम पोलैरिटी के चार्जेस हैं, तो इनके बीच में प्रतिकर्षण का बल लग रहा है जो आपको दिखाई दे रहा होगा। अब इस बल का मान क्या है, तो कूलाम, सर चार्ल्स कूलाम ने इसके विषय में बहुत अध्ययन किया, तो उन्हें यह प्राप्त हुआ कि दो बिंदु आवेश यानी कि टू पॉइंट चार्जेस, इसके बीच में लगने वाला बल ये इन दोनों आवेश के मान के गुणनफल के तो समान अनुपाती होता है तथा उन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के लंबाई का वर्ग का व्युत्क्रमना, व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो बेटा जैसे कि आप देख सकते हो कि F is directly proportional to Q1 into Q2 और inversely proportional to the R square. तो आपको पता चला, आपको वन अपॉन आर स्क्वायर दिखाई दे रहा होगा। अब देखो प्रोपोर्शनलिटी साइन को हम हटाते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं, दोनों इक्वेशन, दोनों समीकरण को हमने एक साथ ले लिया। एक साथ लेने पर देखो क्या आ रहा है, F is directly proportional to Q1 by Q2 upon R square. अब प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं बच्चों तो एक कांस्टेंट यानी कि नियतांक लगाते हैं, इसे कूलॉम्ब्स कांस्टेंट कहा गया।
के ई यहाँ पर एक नियतांक है और यह नियतांक बच्चों निर्भर करता है कि उन दोनों आवेशों के बीच में माध्यम क्या है, या तो निर्वात होगा या फिर आपका कोई डाइलेक्ट्रिक हो सकता है। ये सारी की सारी चीजें हम बाद में पढ़ेंगे। अब के ई का मान कितना होता है? के ई का एसआई यूनिट में मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, nine into ten raise to the power nine newton metre square per coulomb square. अब के ई की वैल्यू किसके बराबर होती है? तो ये कुछ कॉन्स्टेंट्स हैं, कैसे ये आपका माध्यम पे निर्भर कर रहा है। तो देखिए ये के ई बराबर होता है आपका one upon four pi epsilon naught. यहाँ पर एप्सिलॉन not माध्यम की वैद्युतशीलता यानी कि परमिटिविटी ऑफ द मीडियम कहते हैं। इसका मान होता है eight point eight five into ten raise to the power minus twelve coulomb square newton inverse metre raise to the power minus two. अब ये देखिए इस बल की कुछ विशेषताएं हैं। ये बल कहाँ लगता है? ये बल ऐसा तो नहीं है कि ऊपर और नीचे लगेगा। दोनों बिंदु आवेशों को बच्चों मिलाने वाली जो रेखा है आपकी, ध्यान से समझिएगा यहाँ पर, ये बल जो है बच्चों दोनों बिंदु आवेशों को मिलाने वाली जो रेखा है इसके अनुदिश इसी के ऊपर लगेगा। या तो अगर दोनों आवेश विपरीत आवेश हैं तो ये अट्रैक्शन का फोर्स होगा यानी कि आकर्षण का फोर्स होगा। मान लीजिए ये एक पॉजिटिव है दूसरा निगेटिव है तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा। और अगर मान लीजिए दोनों पॉजिटिव है या दोनों बच्चों क्या है निगेटिव है यानी कि समान प्रवृत्ति के आवेश है, ठीक है, तो ये फोर्स ऑफ रिपल्शन होगा, प्रतिकर्षण का बल होगा। लेकिन ये बल देखिए उसी रेखा के अनुदिश लग रहा है, उसी लाइन के अलोंग लग रहा है जिस लाइन को ये दोनों चार्जेस, जिस लाइन पर ये दोनों चार्जेस हैं। तो हमें ये बात समझ में आई कि इस बल की दिशा, बल की दिशा हमें समझ में आई। इसके बाद बल के परिमाण को भी जानेंगे। अब देखिए कूलाम बल एक क्षेत्रीय बल है। क्षेत्रीय बल का मतलब क्या होता है? यह बल दो आवेश एक दूसरे से अगर एक दूरी पर रखे तब भी लगेगा, ऐसा नहीं है। देखिए कुछ प्रकार के बल होते हैं, आपका फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन कैसे लगता है बच्चों? फ्रिक्शन दूर से लगता है या फिर ऐसे थोड़ी हवा में लगाऊंगा तो मेरे दोनों हाथों के बीच में फ्रिक्शन लग रहा हो? नो, मैं फ्रिक्शन तब लगेगा जब मेरे दोनों हाथ एक दूसरे से सटे हुए होंगे, रगड़ होंगे। तो ये कैसा फोर्स है? कॉन्टैक्ट फोर्स है। जब दोनों बॉडीज कॉन्टैक्ट में आई तब लगा, या नॉर्मल रिएक्शन है तो आपका कॉन्टैक्ट फोर्स है। लेकिन आपका कूलाम फोर्स जो है क्षेत्रीय बल है, यानी कि जब एक आवेश दूसरे आवेश के क्षेत्र में आ जाता है तो यह बल लगेगा, उससे पहले बल नहीं लगेगा। मान लो दोनों अनंत पे रखे हुए हों तो यह एक आवेश दूसरे आवेश के क्षेत्र में आया ही नहीं, और जब नहीं आया तो कोई भी बल नहीं लगेगा। लेकिन कुछ निश्चित दूरी पर रखे हो तो एक आवेश दूसरे आवेश के क्षेत्र में आ गया, और इन दोनों की जो आपकी वैद्युत क्षेत्र है इंटरेक्ट करते हैं आपस में, और उससे क्या होता है, बल उत्पन्न होता है। तो यह एक क्षेत्रीय बल है। तो बच्चों कूलाम बल यानी कि electrostatic force एक conservative force है, यानी कि संरक्षित बल है।
तो ये कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है, आप लोगों ने जानते हैं कुछ इसके विषय में? What is the conservative force? देखिए इसकी इंग्लिश में जो डेफिनेशन है, if the work done by the force does not depend on the path taken by the object then this type of forces are called conservative force. अब हिंदी में क्या मतलब है, यदि किसी बल द्वारा किया गया कार्य उसकी अंतिम तथा प्रारंभिक स्थिति पर ही केवल निर्भर करे, इस चीज पर निर्भर नहीं करे कि वो किस रास्ते से गया, वस्तु किस रास्ते पर चली, इस चीज पे नहीं, बल्कि उसकी क्या अंतिम स्थिति थी, क्या प्रारंभिक स्थिति थी, इसी पर निर्भर करे, तथा किसी भी एक बंद रास्ते यानी कि क्लोज्ड पाथ में ऐसे बल द्वारा किया गया कार्य शून्य हो तो इस प्रकार के बल को कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं। थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि क्या है कंजर्वेटिव फोर्स। तो आइए देखिए, मान लीजिए मेरा F एक कंजर्वेटिव फोर्स है और इस बल ने कुछ कार्य किया। अब ये ऐसे करके गया पॉइंट A से B पर, ये रास्ता हो गया, या फिर ऐसे गया, कैसे गया हो, या तो पाथ वन यानी कि पहला रास्ता लिया हो या दूसरा रास्ता लिया हो, दोनों रास्तों में इस बल द्वारा किया हुआ कार्य समान आएगा अगर ये कंजर्वेटिव फोर्स है। क्या मन समझ में आता है इस बात से? यानी कि इस बल का किया हुआ कार्य इस क्या रास्ता था, किस पथ का चुनाव किया ए से बी के बीच में, इस बात पर निर्भर नहीं करता, किंतु क्या अंतिम और प्रारंभिक स्थिति है इस बात पर ही निर्भर करता हो, तो इस प्रकार के बल को कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं। अभी और जानते हैं कि कंजर्वेटिव फोर्स के उदाहरण क्या है। आपका बच्चों जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, ग्रेविटेशनल यानी कि गुरुत्वीय बल, जो गुरुत्वीय बल है आपका ग्रेविटेशनल फोर्स या फोर्स ऑफ ग्रेविटी, ये आपका कंजर्वेटिव फोर्स है। आपका स्प्रिंग फोर्स है, इलास्टिक फोर्स है। जब स्प्रिंग को आप खींचते हो या फिर आप उसे कंप्रेस करते हो, दबाते हो, तो ये जो बल आता है स्प्रिंग के अंदर, इलास्टिक फोर्स कहते हैं इसे हम, प्रत्यास्थ बल बोलते हैं, ये बल भी आपका कंजर्वेटिव फोर्स है। तो ये था आपका कंजर्वेटिव फोर्स। तो बच्चों ये दोनों आवेशों पर जो बल लग रहा होता है, यह बल, बल तो एक सदिश राशि है, तो यानी कि हमें दिशा तथा उसके साथ साथ परिमाण की भी बातचीत करनी पड़ेगी। तो परिमाण की बातचीत कर ली, F is equal to K E Q one by Q two divided by R square. अब बातचीत करनी है दिशा की, तो इसकी दिशा होती है विपरीत, परिमाण में तो किंतु ये समान होता है, लेकिन इन दोनों बलों की जो दिशा होती है दोनों आवेश पे वो विपरीत होती है। आप देख सकते हो चित्र में आपको दिखाई दे रहा होगा F12 लिखा है, F21 लिखा है। क्या मतलब है F12 और F21 का? यही हमने क्यों यूज किया, हम कुछ और क्यों नहीं यूज करें? F12 का मतलब है पहले आवेश पे बल दूसरे आवेश के कारण, F21 का मतलब है दूसरे आवेश पे बल पहले आवेश के कारण। अगर मान लीजिए इनमें से एक भी आवेश मैं हटा दूं, क्या बल आएगा कोई? बिल्कुल नहीं आएगा। अगर कोई वैद्युत क्षेत्र नहीं है तो इस आवेश पर कोई बल नहीं आएगा।
ये बात हो गई। दूसरा, आपने सुना होगा action reaction, Newton third law, Newton का तृतीय नियम क्या कहता है कि हर एक बल की एक क्रिया बल की एक प्रक्रिया बल आता है, यानी कि क्रिया प्रक्रिया का नियम। तो इसी तरीके से एक फोर्स पे अगर चार्ज, एक चार्ज पर अगर फोर्स इस डायरेक्शन में आया तो दूसरे चार्ज पर फोर्स जस्ट उसके अपोजिट डायरेक्शन में आएगा, समान परिमाण में आएगा पर विपरीत दिशा होगी। अतः यह दोनों बल क्रिया प्रक्रिया बल युग्म है। कूलाम का नियम बच्चों, अब जो मैंने शुरुआत करी थी ना, उसकी बातचीत यहां पर है। कूलाम का नियम जो है आपका केवल बिंदु आवेशों के लिए वैध है, वैलिड है, केवल पॉइंट चार्जेस के लिए। तो बच्चों हमने समझा कूलाम का नियम केवल बिंदु आवेशों के लिए वैध है, वैलिड है। अब ये बिंदु आवेश किसको मानूं मैं, बिंदु आवेश किसको नहीं मानूं, ये समस्या बहुत बड़ी है। तो वह आवेश जिसका आकार, मतलब ये अगर मेरे पास दो आवेश हैं, इन दोनों का आकार इनकी बीच की दूरी से बहुत छोटा है, बहुत बहुत छोटा है, तो इस प्रकार के आवेशों को मैं कहूंगा बिंदु आवेश। तो बच्चों मैंने आपसे कहा था क्या दो समान आवेशित पिंड एक दूसरे को आकर्षित बल दे सकते हैं, यानी कि बल, आकर्षण का बल उनके बीच में आ सकता है। आइए इस चीज को समझते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक धातु का गोला है, यानी कि मेटेलिक स्फीयर है, एक और धातु का गोला है, दूसरा मेटेलिक स्फीयर। ये दोनों बहुत बड़े हैं, इनकी बीच की दूरी जो है उससे इनका आकार हम कह सकते हैं नगण्य नहीं है, इनका आकार बच्चे नगण्य नहीं है। दो मेरे पास हैं ये। अब आप ध्यान से समझिएगा कि अगर मैं कह रहा हूं इस पे भी धनात्मक आवेश है, इस पे भी धनात्मक आवेश है, इस पे भी धनात्मक आवेश है, ये धातु का गोला है और वो भी धातु का गोला है। अब धातु का होने का मतलब क्या है? धातु के गोले यानी कि धातु क्या होती है, धातु में क्या होता है बच्चों, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बहुत सारे, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, यानी कि मुक्त आवेश कहना चाहिए, मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो जब ये धातु का गोला बी गोले ए के पास में लाया जाएगा तो इसका जो धनात्मक आवेश है इसके अंदर उपस्थित फ्री इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेगा और ये जो पॉजिटिव चार्ज है इसको रिपेल करने लगेगा। तो ये पॉजिटिव चार्ज पीछे की तरफ होगा और ये इलेक्ट्रॉन्स इसके धन आवेश को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेंगे। तो कुल मिला के क्या परिस्थिति हो जाएगी कि ऋणात्मक आवेश इधर की तरफ आ जाएगा और इसका धनात्मक आवेश इधर की तरफ आ जाएगा।
तो इन दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगने लगेगा, यानी कि दोनों थे तो समान आवेश, दोनों आवेश तो समान रखते थे, किंतु यह बिंदु आवेश नहीं है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। ये आवेश जो थे, पिंड पर जो आवेश था वो बिंदु आवेश नहीं था, इसलिए यहां पर हम कूलाम का नियम नहीं लगा सकते। तो ये बात मेरे को लगता है आप लोगों को समझ में आएगी और इंपॉर्टेंट पॉइंट था। बच्चों, कूलाम का नियम किस दूरी तक स्थित है ये जानना भी तो जरूरी है। तो कूलाम का नियम 10 की घात माइनस पंद्रह मीटर की छोटी दूरी पर वैध नहीं रहता है, ये जानना भी आवश्यक है। तो बच्चों, कूलाम के नियम के ऊपर कुछ आधारित प्रश्न को देखेंगे, यानी कि some questions based on Coulomb law. तो क्या है आपके सामने स्क्रीन पे, electrostatic force of attraction between two identical point charges of 1 coulomb each which are separated by a distance of 1 kilometer is। क्या है, यदि दो बिंदु आवेश, हर एक के ऊपर आवेश है एक कूलाम का, एक किलोमीटर की दूरी पर रखे हैं तो उनके बीच में लग रहे बल की गणना करें। तो बहुत आसान है, करते हैं बच्चों। देखो आपके सामने दिया है वन, एक point charge है वन कूलाम का, Q2 और Q2 का मान भी वन है। इनके बीच की जो दूरी है बेटा, ये दूरी दे रखी है एक किलोमीटर, एक किलोमीटर के दूरी पर ये रखे हैं। पूछ रहा है कि कितना बल लग रहा होगा। आसान है, बहुत आसान। सबसे पहले बल का अगर आपको सूत्र याद हो तो ये होता है के ई कूलाम नियतांक यानी Coulomb's constant Q1 Q2 by R square. R की जो वैल्यू है यहाँ पर, आर की वैल्यू बच्चों है एक किलोमीटर, जिसे हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हमें मिलेगा एक हजार मीटर, या लिख सकते हैं दस की घात तीन मीटर। अब के ई का मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, Q one one, Q two one, R की वैल्यू है आपकी ten raise to the power three, इसका स्क्वायर, ये हो गया आपका नौ गुणा दस की घात नौ, एक गुणा दस की घात माइनस छः, ये बराबर आ गया आपका नौ गुणा दस की घात तीन, या मैं लिख सकता हूं नाइन किलो न्यूटन। तो इतना बल आ गया। आप देखिए कि हमें किस तरीके से सूत्र का इस्तेमाल करके हमने निकाल लिया, बल्कि गणना कर ली। देख लीजिए, Two identical charges experience a force capital F. If half of the charge is transferred from one to another and separation is reduced to half, what is the new value of force? यदि दो समान आवेशों के मध्य F बल लग रहा है, उसमें से एक में से आधा चार्ज निकाला, यानी कि अगर दोनों पर Q थे, Q थे, आधा निकालकर दूसरे पे दे दिया तथा उनके बीच की दूरी को भी आधा कर दिया गया, तो बताइए नए बल का मान क्या होगा। बहुत आसान प्रश्न है, चलिए देखते हैं। तो देखो, पहले जो बच्चे दो समान आवेश थे, Q दूरी पे रखे थे, मान लिया इनके बीच की दूरी R है। अब क्या करा, एक आवेश में से आधा निकालकर दूसरे को दे दिया गया। तो एक आवेश में से आधा जब निकाल के हम दूसरे को दे देंगे तो इस पे हो जाएगा Q by two और इस पे हो जाएगा थ्री क्यू बाई टू, यानी कि Q plus Q by two, जो हो गया थ्री बाई टू, यानी कि तीन बटे दो Q के बराबर, तथा दूरी को कर दिया गया आधा। अगर आपको पता हो तो मैंने बताया था F is proportional to product of charges, यानी कि आवेशों का गुणनफल, और inversely proportional to R square. तो बेटा क्या करो, F2 अनुपात वाले नियम का इस्तेमाल करेंगे। F2 by F1 कैसे लिखते हैं, जो ऊपर चीज है, तो पहले जो चार्जेस थे आपके, जो दूसरे केस में चार्जेस हो गए वो Q1 prime, इसको मैं कह रहा हूं Q1 prime, prime बोलते हैं, डैश नहीं बोलते इसे, इसे बोलते हैं Q2 prime, ठीक है। तो Q1 prime Q2 prime नए केस में हो गए, बटे पुराना, पुराना बल है ना, तो पुराने केस में कितने हैं, Q into Q, ठीक। अब देखो इनवर्स होता है तो इसलिए उल्टा चलेगा, पहले दूरी जो थी वो ऊपर आएगी और जो बाद में दूरी थी वो नीचे आएगी। अब Q1 prime और Q2 prime की वैल्यू रख दो अगर, तो आपको मिलेगा Q by two, three Q by two और नीचे हो जाएगा Q square. R1 आपका कितना है, R है, और R2 यानी कि सेकंड केस में जो बीच की दूरी है वो बाई टू हो गई है। इसे हल करते हैं बच्चों, तो देखो क्या मिलेगा, ये आपको Q square Q square cancel हो गया तो तीन बटे चार मिला। और ऊपर देखिएगा आप, ये चार, दो का स्क्वायर चार ऊपर पहुंच जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा आपका आर स्क्वायर, ठीक है। और आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, चार से चार कैंसिल हो जाएगा, आगे आपका थ्री, यानी कि F2 by F1 की वैल्यू हो गई थ्री, तो आपका F2 बराबर हो गया थ्री एफ वन के, यानी कि पुराने बल का तीन गुना हो जाएगा नया बल, तो थ्री टाइम्स हो जाएगा। अब देखते हैं क्या आंसर है। तो देखिए ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, ऑप्शन डी में लिखा है थ्री एफ यानी कि पुराने बल का तिगुना हो गया। आसान प्रश्न था। चलिए अगले प्रश्न की बातचीत करेंगे।
A charge Q is to be divided into two particles which are separated by a fixed distance d so that repulsive force between them F is maximum. Then find the value of this maximum force. अगर एक Q charge को इस प्रकार से विभाजित करना है कि उनके बीच में लग रहे बल बल का मान अधिकतम हो, तो यह अधिकतम बल क्या होगा? बच्चों इसकी गणना करनी है। बहुत अच्छा प्रश्न है। मैक्सिमा मिनिमा का इस्तेमाल करेंगे, उससे निकालेंगे और कुछ कंक्लूजन हमेशा अपने दिमाग में रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं बच्चों, आप लोग भी ट्राई करिए अपनी तरफ से। तो बेटा देखो, सबसे पहले मेरे पास एक Q charge है, इसको डिवाइड करना है दो चार्जेस में। तो मैंने एक चार्ज यहाँ पे कर दिया बेटा स्मॉल q और दूसरा चार्ज कर दिया, दूसरा चार्ज कितना हो जाएगा Q minus Q, तो Q minus Q हो गया दूसरा चार्ज आवेश। ठीक है बच्चों, एक हो गया आपका Q, दूसरा हो गया Q minus Q। अब इन दोनों के जो बीच में बल लग रहा है, मान लिया D निश्चित दूरी पर रखा गया है, इन दोनों के जो बीच में बल लग रहा है उसका मुझे अधिकतम मान चाहिए। तो Q, स्मॉल q की वैल्यू या मान क्या हो जिसके लिए ये बल अधिकतम हो। तो समान आवेश है, प्रतिकर्षण का बल लगेगा दोनों पर बच्चों, और ये मान लिया F। तो अगर मैं इस F फोर्स की बात करूं बेटा, तो ये F फोर्स बराबर कितना होगा? F बराबर होगा के ई, इन दोनों आवेशों का गुणनफल, the product of charges that is Q minus Q into Q divided by इनके बीच की दूरी का स्क्वायर, d स्क्वायर। अब मुझे बल चाहिए स्मॉल q के उस मान के लिए जिसके लिए बल अधिकतम हो, तो करेंगे हम differentiation d F by D Q, और ये आ गया आपका, देखो इसे पहले ही मैं हल कर लेता हूं यहाँ पर, तो ये हो गया K Q Q minus Q square divided by D square. K by D square तो बच्चों कांस्टेंट है, इसको अलग रखा, d बाई डी क्यू और डिफ्रेंशिएशन करेंगे q माइनस क्यू स्क्वायर का इसका। जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो बेटा हमें क्या मिला, ध्यान से देखिए, ये मिला हमें q माइनस टू क्यू, ये हमें मिल गया फर्स्ट डेरिवेटिव। अगर किसी को मैक्सिमा मिनिमा में डाउट हो, कक्षा ग्यारह bhautiki गणित में जाके देख लेना, आपको मिल जाएगा किस तरीके से किसी अवकलन की सहायता से यानी कि डिफरेंशिएशन की सहायता से किसी फलन यानी कि फंक्शन का हम मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। तो ये आ गया अपना। अब बेटा इसका क्या करेंगे, इसको हम करते हैं जीरो के बराबर। तो इसको जब जीरो के बराबर करा तो क्या हुआ, K E by D square Q minus two Q is equal to zero, और यहां से मिलेगा Q बराबर Q बटे दो।
जब हमें ये मिल गया, अब इसका सेकंड डेरिवेटिव यानी कि द्वितीय बार अवकलन करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, तो बेटा ये मिलेगा हमें डी स्क्वायर, और ये तो हो जाएगा क्योंकि ये कांस्टेंट है जीरो, तो इसका आ जाएगा माइनस का टू, और ये निगेटिव है और निगेटिव होने पर मतलब मुझे जो बल मिल रहा होगा वो मैक्सिमम मिल रहा होगा Q is equal to Q by two पर। अब वो बल कितना होगा, तो Q की वैल्यू हम यहाँ पे लगा देंगे तो हमें देखने को मिलेगा के ई जो कि one upon four pi epsilon naught होता है, Q minus Q, तो ये Q minus Q by two, Q by two हो गया, into Q by two divided by D square. और बच्चों जब इसे हल करेंगे तो हमें मिलेगा one by sixteen pi epsilon naught, एक बटे सोलह pi epsilon naught Q square by D square. So this is our answer. अब देखते हैं ऑप्शंस कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो आप देखिए कि ऑप्शन बी हमारा जो है वही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की बातचीत करते हैं। The system consists of three charges, all free to move, kept in a straight line. Find the value of Q so that all three charges are in equilibrium. मतलब है कि तीन चार्जेस हैं बच्चों जो रखे हुए हैं, तीनों फ्री हैं मूव करने के लिए, यानी कि चल सकते हैं। अब ये बताइए कि कैपिटल क्यू चार्ज का मान कितना हो कि सभी एक दूसरे के आकर्षण तथा प्रतिकर्षण के बल से साम्य अवस्था यानी कि इक्विलिब्रियम में रहे, यानी कि हर एक चार्ज पर जो नेट फोर्स लग रहा है वो जीरो लगे। इस क्वेश्चन को आप लोग करेंगे, मैं इसके पीछे का एक ट्रिक और कंसेप्ट बताऊंगा, आप लोग इसे होमवर्क में ट्राई करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका सोल्यूशन क्या है, लेकिन ये आपको करना है। इससे पहले मैं आपको एक शॉर्टकट या निंजा ट्रिक बताऊंगा, निंजा टेक्निक, जिससे आप इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन केवल और केवल बिना पेन चलाए दो सेकंड के अंदर कर देंगे। तो आइए बच्चों देखते हैं वो ट्रिक क्या है। ट्रिक देखिए, मान लीजिए आपके पास दो समान आवेश है Q1 तथा Q2। मुझे इसके बीच में एक चार्ज रखना है, इनके बीच की जो दूरी दे रखी है वो d दे रखी है। मुझे इसके बीच में एक चार्ज कैपिटल Q इस तरीके से रखना है कि इस कैपिटल Q पर लग रहे जो चार्ज की वैल्यू, जो फोर्स का नेट वैल्यू है, यानी कि कुल जो बल इस कैपिटल Q चार्ज पर लग रहा है वो जीरो हो। कैसे होगा, ध्यान से देखिए। अब क्या ये ऋणात्मक हो या धनात्मक हो ये भी तो नहीं पता। ये मैं मान लेता हूं अभी धनात्मक है। अगर ये धनात्मक है तो Q1 भी धनात्मक, Q2 भी धनात्मक तथा आपका कैपिटल Q ये भी पॉजिटिव है।
अगर मैं इस Q1 की वजह से बल देखूं यानी फोर्स देखूं तो ये इधर की तरफ लगेगा, इसको मैंने कह दिया F1, Q1 की वजह से लग रहा है। Q2 की वजह से देखूं तो ये इधर लगेगा, इसे मैंने कह दिया F2। ठीक है बच्चों, अब मैंने मान लिया कि इस कैपिटल Q आवेश को मैंने Q1 से X की दूरी पे रखा है, Q1 से X की दूरी पे रखा है, तो ये X मुझे फाइंड करना है। बहुत आसान है। देखिए आपका जितना बल Q कैपिटल Q चार्ज पर इधर लगे उतना ही बल Q2 की वजह से इधर लगे, यानी F1 और F2 बल का जो मैग्नीट्यूड होना चाहिए सेम होना चाहिए और डायरेक्शन अपोजिट होनी चाहिए। तो, तो F1 की वैल्यू देखते हैं। F1 बराबर बच्चों होगा, मैं केवल परिमाण की बात कर रहा हूं क्योंकि दिशा यहां पर प्रदर्शित कर दी है। तो F1 जो फोर्स लग रहा है Q1 और कैपिटल Q के बीच में लग रहा है, तो Q1 capital Q divided by बीच की दूरी X है, X स्क्वायर। F2 की बात करूं, F2 बराबर कितना होगा, F2 बराबर देखो कैपिटल Q और Q2 के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो F2 है और इनके बीच की दूरी होगी D माइनस का X। तो हम देखेंगे ये हो जाएगा K Q1 sorry Q2 Q D minus X का होल स्क्वायर। अब दोनों दिशा में विपरीत हैं, किंतु इनका परिमाण जो इनका मैग्नीट्यूड है यानी कि परिमाण है वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी तो एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो हमने यहां पर यही किया कि Q1 capital Q by X square बराबर होना चाहिए K Q2 by D minus X का होल स्क्वायर। अब देखो क्या कैंसिल हो गया, K से K मर गया, कैपिटल Q से कैपिटल Q को मार दिया, D minus X upon X का वर्ग यानी कि स्क्वायर बराबर होगा Q2 by Q1 के। यहां से अगर मैं स्क्वायर रूट ले लूं, क्योंकि मैं दूरी की बात कर रहा हूं तो प्लस माइनस लेने की जरूरत नहीं है, ये हो जाएगा square root of Q2 by Q1। और समझते हैं बेटा यहां से ये होगा d बाई एक्स और x बाई एक्स माइनस का वन बराबर square root of Q2 by square root of Q1। D by x बराबर आ जाएगा बेटा square root of Q2 by square root of Q1 plus one, इस तरीके से आ जाएगा। और देखिए बेटा अगर मैं इसको हल कर दूं ये बराबर किसके हो जाएगा, square root of Q2 plus square root of Q1 divided by square root of Q1। अब अगर मुझे x निकालना है तो बच्चे मैं यहां लिख रहा हूं x बाई डी कितना हो जाएगा, x बाई डी हो जाएगा square root of Q1 by square root of Q1 plus Q2 square root of Q2। और यहां से देखूं तो x बराबर हो जाएगा d square root of Q1 square root of Q1 plus square root of Q2।
यानी कि जिस आवेश से मुझे दूरी निकालनी है x, उसका वर्गमूल लो, दोनों आवेशों का वर्गमूल का योग करो और बीच की दूरी से गुणा कर दो, तुम्हें निंजा टेक्निक से समझ में आ जाएगा। ऐसे हजार प्रश्न बना दो, हजार प्रश्न ले आओ, सभी का हल ऐसे हो जाएगा। एक प्रश्न और करके देखेंगे फटाक से और मुझे पता चल जाएगा कि क्या आंसर आएगा। तो इस पॉइंट को नोट कर लेना है कि जिस आवेश से दूरी निकालनी है, जिस आवेश से दूरी निकालनी है उस आवेश का स्क्वायर रूट लो, दोनों आवेशों का स्क्वायर रूट यानी कि वर्गमूल लेके जोड़ दो और उसे डिवाइड कर दो, x की वैल्यू मिल जाएगी मुझको। अच्छा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। अब आप इतना अगर हल करोगे तो फिर शायद दो या तीन सवालों के समय में एक सवाल कर पाओगे। तो इसको नोट कर लेना है और इसके ऊपर हैश और डब्बे में ऐसे बंद कर लेना है। अब प्रश्न देखते हैं बच्चों, उसी ट्रिक के ऊपर एक क्वेश्चन देख लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक कैपिटल स्मॉल क्यू और एक नाइन क्यू चार्ज है, इसके बीच की जो दूरी दे रखी है ये डी दे रखी है। बताइए एक कैपिटल क्यू चार्ज कहाँ रखें। अच्छा, मैंने पहले प्रीवियस उसमें देखा कि चाहे क्यू धनात्मक हो चाहे क्यू ऋणात्मक हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं उस पॉइंट पे रखूंगा नेट फोर्स उस पर जीरो ही होगा। तो क्यू कहाँ रखूं कि उस पर लगने वाले कुल बल का मान शून्य हो। तो सीधी सी बात है बच्चे, नाइन क्यू की वजह से अगर मैं नाइन क्यू के पास में रखूंगा तो बहुत फोर्स लगेगा इधर की तरफ, और स्मॉल क्यू तो इतना फोर्स नहीं दे पाएगा, दूर है, तो यानी कि ये स्मॉल क्यू के पास में ही रखा जाएगा, तभी ऐसा संभव है। तो देखिए ध्यान से कि किस तरीके से प्रश्न को करें। x मान ली दूरी स्मॉल क्यू से, तो x दूरी निकालने का सूत्र डायरेक्ट देखो, पहले आवेश जिससे दूरी निकालनी है उस आवेश का वर्गमूल, दोनों आवेशों के वर्गमूल का योग। अब देखिए d square root of q square root of q plus three square root of q, square root q cancel हो जाएगा तो d वन प्लस थ्री और d बाई फोर आ गया आंसर। कितने कम मिनट या कितने सेकंड्स में हमें पता चल गया। अब इसको हम उस तरीके से नहीं करेंगे, ये थी इसकी ट्रिक बच्चों, इसे नोट कर लीजिएगा। बाकी जितनी भी चीज़ें ज़रूरी हैं जैसे मैक्सिमा मिनिमा या जो भी चीज़ें मैंने सब डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, आप लोगों को देखना हो आप प्लीज़ लिंक देखिएगा, आपको सीखने को मिलेगा कि कैसे करें अवकलन के द्वारा हम ज्ञात करें किसी फलन यानी कि फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, physics में बहुत जगह यूज़ होती है और मैथमेटिक्स में तो पढ़ाई ही जाती है ये, ठीक है। तो इसी तरीके से मेहनत से तैयारी करते रहिए, सीखते रहिए और जो भी समस्या आए, दुविधा आए, कमेंट में लिखिए। साथ ही साथ इस लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, उन्हें भी बताइए, वो लोग भी आए और हम सब मिल के उन्नति करें, ठीक है। जय हिंद।